जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली ssc gd medical पर है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स भी आ रहे हैं, कॉल भी आए थे हेल्पलाइन नंबर पे कि सर हमारा 17 जुलाई से मेडिकल टेस्ट है। कितनी जुलाई से? 17 जुलाई से। तो इस बार क्या बदलाव होगा, मेडिकल में क्या बदल सकता है? तो मेडिकल में पहले तो मैं आपको बता दूं, मेडिकल में कुछ नहीं बदलता, जैसे पिछली बार मेडिकल हुआ था वैसा ही इस बार होगा। लेकिन हाँ, ये वीडियो आपको बहुत जरूरी ध्यान से देख लेना है, क्योंकि इस वीडियो के साथ में आपका फ्यूचर जुड़ा हुआ है और भाग्य नहीं, ध्यान रखना आपकी मेहनत जुड़ी हुई है। इस वीडियो में जो मैं आपको चीज बताने वाला हूं उस पर बहुत अच्छे से फोकस करना है, नहीं तो बाद में पछताओगे। फिर मैं बोलूंगा कि अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। इस बात का विशेष ध्यान रखना है लाडलो। किस बात का? कि मेडिकल आपका 17 जुलाई से शुरू है और मेडिकल के दिन ही रीमेडिकल लिया जाएगा, मेडिकल के दिन ही रीमेडिकल लिया जाएगा। इसका मतलब समझ रहे हो? अरे समझ रहे हो? इसका मतलब यह है कि अगर आपको कोई पॉइंट दे दिया गया तो उसके टूटने के चांसेस बहुत कम है। लेकिन अब मैं आपको एक कमाल की बात बताता हूं, लो कर लेना, कान के साथ सारे छेद खोल के बढ़िया से सुन लेना कि जिस दिन आपका मेडिकल और आपको मेडिकल पॉइंट मिल जाता है और कोई ऐसा मेडिकल पॉइंट मिल जाता है, ऐसा मतलब जिसको आप तैयार करा सकते हैं 2 महीने 3 महीने में, तो उस समय क्या करना, जैसे किसी के बच्चे के डीएनएस है, आंख की हड्डी टेढ़ी है, छोटी सी सर्जरी होगी वो ठीक हो जाएगी, फिमोसिस है, या कोई भी ऐसी बीमारी या कोई भी ऐसा पॉइंट जिसको आपको लगता है कि आप बाहर आके 2 महीने में या 3 महीने में ठीक आ सकते हो। यहां पर आपको मान लो मेडिकल पॉइंट दिया गया, रीमेडिकल में आपको बाहर कर दिया, घबराने की जरूरत नहीं है, वापस आके कोर्ट में पिटीशन फाइल कर दो। कोर्ट में आप पिटीशन फाइल करोगे, कोर्ट आदेश निकालेगा, वापस आपका मेडिकल होगा, और जब तक आप इस बीमारी को पूर्ण रूप से तैयार करा लोगे, ये मजाक की बात नहीं है, 100% जेन्युइन बात है और इसकी मैं गारंटी लेता हूं। समझ गए बात को? इसमें कहीं पे भी कोई भी समस्या है उसका समाधान मैं आपको बताऊंगा। ये काम कर लेना, क्योंकि आप बहुत मेहनत से नंबर लेके आए हो। इस बात का विशेष ध्यान रखना, ये हवा वाली बात नहीं है, हवा हवाई वाली पूरी ओरिजिनल बात है। इसका साक्ष्य मैं दे चुका हूं। हमारे एकेडमी का ही बच्चा था जिसने 2 साल कोर्ट में केस लड़ा, ना के डीएनएस में उसको पॉइंट दिया गया था, उसने चैलेंज किया, फिर एक बार उसका खारिज हुआ, फिर एक बार चैलेंज किया, अंततः अभी उसको सीआईएसएफ की ज्वाइनिंग दी गई है। साथ में ही कोर्ट से आदेश निकला है कि उसकी जो रैंक है जो उसके साथ वाले बच्चों के हिसाब से की जाए, उसको उसी उनके साथ वाले जो बच्चे उसके हिसाब से उसका पेमेंट होना चाहिए। यही चीज आपके भी काम में आएगी, इसीलिए बोल रहा हूं। अगर कोई ऐसा मेडिकल पॉइंट जो जेन्युइन आपको लगता है कि जेन्युइन है, उसमें तो कुछ नहीं हो सकता, लेकिन ऐसा पॉइंट जैसे मान लो आपको नौकरी का पॉइंट दे दिया, वो तो जेन्युइन है, वो तो आप 2 महीने 4 महीने 6 महीने 8 महीने कभी भी ठीक नहीं कर सकते। समझे बात को? तो क्या ठीक कर सकते हैं? ठीक ये कर सकते हैं लाडलो, कि जैसे डीएनएस का दे दिया, फीमोसिस का दे दिया, पाइल्स का दे दिया, इनको ठीक करा सकते हो। तो इस बात का विशेष ध्यान है रखना। जैसे मेडिकल पॉइंट दे तुरंत ही ध्यान रखना इस बात का, नहीं मेडिकल में अगर मामला पेट नहीं हो, एक प्रूफ देंगे, उस प्रूफ के आधार पर चैलेंज कर देना कोर्ट में, और जो आपकी बीमारी है उसको ठीक करा लेना और फिर वापस पहुंचना मैदान। समझ गए बात को? ये पूरी पूरी ज्ञान की बात है, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करनी है ताकि काम आ सके। जय हिंद, जय भारत।